केवल सोच का ही अंतर होता है साहब, वरना जो समस्याएं आपके समक्ष आती है वो आपको कमज़ोर करने नहीं बल्कि मजबूत बनाने आती है। नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं आपका दोस्त KaviAadiGanesh। स्वागत करता हूं आप तमाम साथियों का। दो तीन रोज़ से विद्यार्थी जो है साथी मित्र वो रीट की परीक्षा के अंदर व्यस्त थे, इस वजह से टेस्ट सीरीज वगैरह, अ, चालू नहीं कर रखी थी। पुनः हम प्रारंभ करते हैं हिंदी साहित्य इतिहास की जो टेस्ट सीरीज प्रारंभ कर रखी है व्याख्यात्मक रूप से। पिछले विभिन्न परीक्षाओं में आए हुए सवाल भी है और कुछ यहाँ पर नए सवाल भी मैं शामिल करता है जो चल रहा हूँ। वीडियो को आप लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, ज़रूर ज़रूर शेयर करें, लोगों को जोड़ें। और पहली बार देख रहे हो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें ताकि हर वीडियो की सूचना मिलती रहे। और ग्रेड फर्स्ट और सेकंड, फर्स्ट ग्रेड वाले साथी और सेकंड वाले साथी अलग-अलग दोनों की प्लेलिस्ट बनाई हुई है। फर्स्ट ग्रेड के सिलेबस की, सेकंड ग्रेड के सिलेबस की निःशुल्क रूप से है जो क्लासेस करवाई जा रही है, प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। बाकी जो बचा हुआ पाठ्यक्रम है जल्द ही नियमित रूप से अब व्यवस्थित रूप से हम जो, अ, प्रारंभ है जो करेंगे। बाकी जो बचा हुआ पाठ्यक्रम, बाकी फर्स्ट ग्रेड की कहानियाँ वगैरह, सेकंड ग्रेड की कबीर ग्रंथावली, रत्नाकर वगैरह, वो काफ़ी कुछ चीज़ें हैं जो आपको करवा दी गई हैं। टेलीग्राम चैनल आपने ज्वाइन नहीं कर रखा तो कीजिए। KaviAadiGanesh हिंदी नाम से टेलीग्राम चैनल है जिस पर 6800 से अधिक लोग जुड़े हैं, उसको ज्वाइन करें ताकि वहाँ पर भी मैं सवाल सूचना वगैरह डालता रहता हूँ। आज की कक्षा में पहला सवाल है और नियमित रूप से आप जुड़े रहिए परीक्षा तक मेरे साथ में, यकीनन आपका साहित्य इतिहास वगैरह और बाकी चीज़ें हैं जो मजबूत हो जाएगी। यहाँ पर निःशुल्क रूप से करवाया जा रहा है आपको और पूरी ईमानदारी के साथ में। पहला सवाल है, राजमती से रूठ कर बीसलदेव कहाँ चला गया था या फिर कहाँ गया था? कर्नाटक में, उड़ीसा में, तमिलनाडु में या फिर आंध्र प्रदेश में? बताइए। राजमती से रूठ कर बीसलदेव कहाँ गया था? तो उत्तर क्या हो जाएगा साहब? उत्तर हो जाएगा उड़ीसा। और ये सवाल यूपी पीजीटी 2013 में पूछा गया, उसके अतिरिक्त भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है। <coughs> कहाँ चला गया था? उड़ीसा जो चला गया था। और बीसलदेव रासो के रचनाकार कौन है, ये भी चीज़ें मैं आपको याद करवा दूं, अगर पहली बार कोई देख रहा है उसको नहीं पता है तो नरपति नालय हो जाएगा। ठीक है, नरपति नालय हो जाएगा। खंड पूछ ले इसकी कि ये नर बीसलदेव रासो कितने खंडों में है, तो साहब ये 4 खंडों में विभक्त है। कितने खंडों में है? 4 खंडों में। ये सारी चीज़ें आप बार-बार सुनते रहोगे मेरे साथ तो याद हो जाएगी। 4 खंडों में। और खंड 2 में यह वर्णित है कौन सा, कि जो रूठ कर जो है बीसलदेव किधर चला गया? उड़ीसा में। यह कौन से खंड में है? खंड दो में वर्णित है कि राजमती को छोड़कर बीसलदेव उड़ीसा है जो चला जाता है और वहाँ पर कितने साल रहता है, वहाँ पर ऐसा वर्णन मिलता है कि वहाँ पर वो एक वर्ष है जो व्यतीत करता है। ठीक है, अगला सवाल देखिए साहब, इनमें से किस ग्रंथ में लिखा है कि अग्नि परीक्षा के बाद सीता जो है वो जैन धर्म में क्या हो गई, दीक्षित हो जाती है। कौन सा ग्रंथ है वो जिसमें लिखा है कि अग्नि परीक्षा होती है सीता की <coughs> और उसके बाद में वो जैन धर्म में जो दीक्षित हो जाती है, उसको अपना लेती है। महापुराण में, परमात्मा प्रकाश में, भविष्यत कहा में या फिर पौम चरियु में? बताइए साहब। तो क्या उत्तर होगा? उत्तर हो जाएगा साहब अपना यहाँ पर डी, पौम चरियु में लिखा है कि अग्नि परीक्षा के बाद सीता क्या है, जैन धर्म में दीक्षित हो जाती है। और इसके रचनाकार को मैंने आपको बहुत बार बताया हुआ है, अब आप कमेंट करके बताना पौम चरियु के रचनाकार कौन है साहब। ठीक है, अगला सवाल, सवाल है पंच पांडव चरित रास। पंच पांडव चरित रास के रचयिता कौन है? पंच पांडव चरित रास के रचयिता शालिभद्र सूरी, आसगु, नरपति नालय या दलपति विजय? बताइए। अच्छा सवाल है, ये पीजीटी 2015 में आया हुआ है। तो उत्तर क्या हो जाएगा? ए, शालिभद्र सूरी पंच पांडव चरित रास के। ठीक है, समय हम बात करें इसकी तो समय आपको देखने को मिल जाता है इसका 1350 ईस्वी के तकरीबन। ठीक है, इसकी विशेष बात यह है, हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक रास ग्रंथ है ये। क्या है? हिंदी का प्रथम किस प्रकार ग्रंथ? ऐतिहासिक, हिंदी का प्रथम ऐतिहासिक रास ग्रंथ। हिस्टोरिकल में भी किस प्रकार, कौन सा रास, ऐतिहासिक रास ग्रंथ है ये, ये ध्यान में रखना। इसमें इतिहास से संबंधित है जो पंच पांडव चरित प्रथम ऐतिहासिक, अ, अपने रास ग्रंथ है ये जो हो जाएगा साहब। और गणपति चंद्र गुप्त ने, फिर रिमाइंड करवा देता हूं आपको, मैं याद करवा देता हूं, गणपति चंद्र गुप्त ने शालिभद्र सूरी को हिंदी का प्रथम कवि माना है। किसने? गणपति साहब ने। गणपति चंद्रगुप्त ने क्या हिंदी का जो, अ, प्रथम कवि वो है, इसको माना है। ठीक है, और इनके द्वारा रचित अन्य ग्रंथ भी है, कौन सा? भरतेश्वर, अ, भरतेश्वर बाहुबली रास। भरतेश्वर बाहुबली रास। भरतेश्वर, अ, बाहुबली रास के मैं विषय में आपको बताऊं तो भरतेश्वर जो बाहुबली है, ये भरतेश्वर और बाहुबली के दोनों की <coughs> कथा है इसके अंदर। ठीक है, आगे देखिए साहब, आगे हम बात करें अगले सवाल की, तो अगला सवाल हमारा इस प्रकार है, आदिकाल में किस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था। देखिए अब की बार थोड़ा सा पाठ्यक्रम जो विस्तृत है तो विशेषताओं से संबंधित विशेषताओं से संबंधित सवाल जो है आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे साहब। हर काल की विशेषता आपको ध्यान में होनी चाहिए। तो आदिकाल में किस प्रकार का साहित्य जो लिखा जा रहा था? जनजीवन से हटकर राजाओं की वीरता का अतिरंजित वर्णन, या कृष्ण भक्ति पर आधारित काव्य, या निर्गुण उपासना, या इनमें से कोई नहीं। किस प्रकार का साहित्य लिखा जा रहा था साहब आदिकाल में? तो क्या उत्तर हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा अपना ए, जनजीवन से हटकर राजाओं की वीरता का क्या अतिरंजित वर्णन है जो आदिकाल में मिल रहा था आपको, क्योंकि कृष्ण भक्ति शाखा भी यहाँ से निर्गुण वाली नहीं है। तो ये हो गई बात। यहाँ पर क्या था कि आदिकाल के जो कवि ज़्यादा चारण कवि कहे जाते हैं, ये क्या अपने जो आश्रयदाता थे उन राजाओं की प्रशंसा अतिशयोक्तिपूर्ण है जो क्या करते थे, कुछ कुछ ने वास्तविकता में भी कहा है। ठीक, अगला सवाल है, ये भी इसी प्रकार का है। अमीर खुसरो की पहेलियाँ और मुकरियाँ, पहेलियाँ भी लिखी मुकरियाँ भी लिखी, इनका क्या उद्देश्य रहा? अमीर खुसरो की पहेली और मुकरियों क्या उद्देश्य है? पृथ्वीराज चौहान की वीरता का वर्णन करना था, या अलाउद्दीन और अमीर के युद्धों का वर्णन करना था, या मनोरंजन के माध्यम से लोक व्यवहार की शिक्षा देना था, या फिर कोई उद्देश्य नहीं है इनमें से। तो क्या होगा उत्तर, बताइए जरा सोच के। उत्तर हो जाएगा साहब अपना सी। इन्होंने क्या किया, अमीर खुसरो ने जो भी साहित्य सृजना की उनमें जो पहेलियाँ और मुकरियाँ लिखी उनमें मनोरंजन करना तो था ही था ये एक माध्यम, लेकिन मनोरंजन के साथ साथ में लोक व्यवहार की शिक्षा भी देखने को मिलती है आपको। अब मारवाड़ी में क्या ना अपने बड़ेड़ा बडेरा है जो डोकरा पूछे के लतन पाली पूछूं मैं, पाली मतलब वही पहेली। और सेकंड थर्ड की क्लासों में किताबों में कुछ कुछ पहेली <coughs> देखने को मिलती है आपको। तो पहेलियों का और मुकरियों का उद्देश्य क्या रहा? मनोरंजन के माध्यम से एंटरटेनमेंट तो होता ही है, साथ साथ में लोक व्यवहार की शिक्षा देना भी इनका उद्देश्य रहा था। बहुत अच्छा सवाल है ये। अगला सवाल है, रासो ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए थे? जितने भी रासो ग्रंथ लिखे गए थे वो किस भाषा में है जो लिखे गए थे? खड़ी बोली, अवधी, ब्रज भाषा या डिंगल पिंगल ज़्यादातर। तो बताइए क्या हो जाएगा उत्तर? आसान है ये तो। उत्तर हो जाएगा डिंगल पिंगल। रासो ग्रंथ किस भाषा में लिखे गए? डिंगल और पिंगल में। आ गई बात समझ में? चलिए, वहीं इनके विषय में यह भी पूछ लिया जाता है, अपभ्रंश।
आप ध्यान में रखना थोड़ा सा, अपभ्रंश को प्लस कर देते हैं किससे, अपभ्रंश धन ब्रजभाषा, अपभ्रंश धन ब्रजभाषा, ये तो क्या हो जाएगी, ये कहलाई पिंगल। इसमें अपभ्रंश और ब्रजभाषा का पुट हो वो तो क्या पिंगल, और वहीं अपभ्रंश एक तरफ और यहाँ पर राजस्थानी वाला मामला आ जाए तो वो क्या कहलाई, डिंगल। ठीक है, अपभ्रंश ब्रजभाषा पिंगल, अपभ्रंश राजस्थानी डिंगल। ठीक, आगे देखिए साहब, अगला सवाल आसान सवाल है लेकिन ये कई बार अलग अलग तरीकों से पूछा गया है। विद्यापति के पद किस भाषा में रचित है? विद्यापति के जो पद हैं वो किस भाषा में है? पहाड़ी, मैथिली, अवधी या फिर पिंगल? बताइए साहब, किस लैंग्वेज में है वो? तो यहाँ पर उत्तर क्या हो जाएगा अपना? उत्तर हो जाएगा सीधा सीधा बी। विद्यापति की पदावली भी गई है, आती कि विद्यापति की पदावली रचित है या विद्यापति के पद इस तरीके से, तो बी मैथिली में। ठीक है, और विद्यापति बिहार के थे और इनके जो रचित जो ग्रंथ है, एक तो पदावली हो जाता है, एक कीर्तिलता हो जाता है, एक कीर्ति पताका हो जाता है। ये प्रसिद्धि है विशेष इनकी उपलब्धि। <coughs> वहीं कीर्ति पताका और तथा जो कीर्ति लता है इसकी भाषा क्या थी? अवहट। अवहट हो जाएगी अपने किसकी? एक तो हो जाएगी अपने कीर्ति लता और एक हो जाएगी क्या? कीर्ति पताका। कीर्ति लता और दूसरी क्या हो जाएगी? पताका। इनकी दोनों की क्या अवहट थी और पदावली की अपने या जो पद है वो थे मैथिली में। आपके लिए एक छोटा सा सवाल है, सवाल है आपके लिए ये, बताइएगा आप इसका उत्तर भी कमेंट करके। प्राकृत पेंगलम क्या है रचना का नाम? रचना का नाम है प्राकृत पेंगलम। रचना का नाम है प्राकृत पेंगलम के रचनाकार कौन है? प्राकृत पेंगलम के रचनाकार कौन है साहब? ये इसका उत्तर कमेंट करके आप बताना। हेमचंद्र है, स्वयंभू है, वंशीधर है, विद्यापति है, शुक्ल है, हजारी प्रसाद है, कौन है वो आप कमेंट करके बताना। प्राकृत पेंगलम के रचनाकार कौन है साहब? तो ये थे आज के वीडियो में सवाल, और पिछले सभी क्लासेज आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी।
लाइक जरूर करें देखने वाले सभी दोस्तों को शेयर करके बताएं। यहाँ पर KaviAadiGanesh चैनल पर ग्रेड 1st और 2nd की निःशुल्क रूप से तैयारी करवा जा रही है और बहुत बढ़िया से। पहली बार देख रहे हो सारे सब्सक्राइब कर लो चैनल को, घंटी वाले निशान पर क्लिक कर लो, ऑल पर क्लिक कर लो ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सूचना आपको मिलती रहे। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।